प्रमोशन जोर सोर से शुरू हो चुका है साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म के दुसरे गाने को लेकर एक बड़ी अपडेट निकल कर आ चुकी है जी हाँ दोस्तों आप सभी को बता दे चले कि रोही शेट्टी के डायक्षन में बनने वाली एक्षन थ्रिलर फिल्म सूरी वंशी जो की कॉप उनिवर्स की सबसे बड़ी फिल्म है सिंगम और सिंबा के बाद दोस्तों आक्षरी कुमार कॉप उनिवर्स में अपने एंट्री सूरी वंशी से करने वाले हैं जिसकों की एंडियन बॉक्स आफिस पर पांच नॉम्बर को रिलिस किया जाना है दोस्तों इस फिल्म का प्रमोशन आज से जोरदार शुरू हो चुका है जब दोस्तों इंडिया और पाकिस्तान के मेच में सुपरिश्टार अक्षरी कुमार, रोही शेटी और केटरिना केफ इस फिल्म का प्रमोशन करेंगे दोस्तों बता दे आपको कि इस फिल्म का पहला गाना पहले ही रिलिस कर दिया गया है जिसे कि ओडियन्स की तरफ से काफी पसंद किया गया था अब दोस्तों इस फिल्म के दूसरे गाने को लेकर एक बड़ी अपडेट निकल कर आ चुकी है वो ये है दोस्तों कि इस फिल्म का दूसरा गाना अरिजिस सिंग के आवाज में मेरे यारा रहने वाला है जिसमें आपको केटरिना केफ और अक्षे कुमार के बीच की कैमिश्ट्री देखने को मिलने वाली है ये दोस्तों एक सौलफल सौंग होगा जिसे कि इंडियन ओडिय के लिए 27 ओक्टूबर को T-Series के ऑफिशल चेनल पर रिलिस किया जाएगा और इस गाने का टीजर आपको 26 ओक्टूबर को ही देखने को मिलने वाला है सैंसर की दरफ से दोस्तों इस गाने को ऑफिशल पास कर दिया गया है और दोस्तों अब ये गाना आपको 27 तारिक को काफी अच्छा बना देगा फिलाल में दोस्तों इस फिल्म का ग्राउंड लेवल पर काफी अच्छा प्रमोशन चल रहा है जहां पर दोस्तों इस फिल्म के बड़े-बड़े बैनर्स लगाय जा रहे हैं और इंडिया की सभी बड़ी सिटीज में इस फिल्म को लेकर काफी अच्छा excitement देखने को मिल रहा है उम्मीदे हैं दोस्तों कि अक्षे कुमार सर की ये फिल्म Indian Box Office पर अपने पहले दिन 30 से 35 करोड रुपे की ओपनिंग ले ले और 2020-21 की सबसे बड़ी ओपनर बनने के साथ साथ अक्षे कुमार सर के केरियर की भी सबसे बड़ी ओपनर बन जाए आपको क्या लगता है दोस्तों इस फिल्म को Indian Box Office पर कितने करोड की ओपनिंग मिलेगी हमें अपनी राय कमेंट करना बिलकुल ना भुलिएगा और Box Office बॉलिएड और साथ के अपडेट्स के लिए आपके अपने चेनल रिविव बाजार को सबस्क्राइब जरू कीजेगा दन्यवाज जेहिं जे भारत